नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास doctrine of merger. ये डॉक्ट्रिन जो है वो कॉमन लॉ की देन है। कॉमन लॉ यानी कि जो इंग्लैंड में प्रिवेल करता था। और जहाँ तक बात करें इसके एग्जिस्टेंस की कि भाई ये बनी क्यों या इसको क्यों बनाया गया, तो उसके लिए जो हमारे कोर्ट्स होते हैं या जो हमारा जस्टिस डिलीवरी सिस्टम होता है उसकी जो हायरार्की होती है या उसका जो सीक्वेंस या अनुक्रम होता है उसके लिए इसको बनाया गया था, जिसमें कि ये कहा गया था कि जो सुपीरियर कोर्ट होगा उसकी डिक्री या ऑर्डर जो है वो सर्वाइव करेगा। अब यहाँ पर इसको एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैं आपके खिलाफ सूट फाइल करता हूँ, मैं सूट फाइल करता हूँ ट्रायल कोर्ट में, यानी कि जो लोअर डिवीज़न होती है उसमें, और मैं जीत जाता हूँ। डिक्री जो है मेरे फेवर में आ जाती है, मैं बन जाता हूँ डिक्री होल्डर और आप बन जाते हैं जजमेंट डेटर। आप चले जाते हैं इस तरह से हायर कोर्ट में अपील कर देते हैं। अपील में जो जीत होती है आपकी हो जाती है और मैं वहाँ पर हार जाता हूँ, यानी कि आप बन जाते हैं वहाँ पर डिक्री होल्डर और मैं बन जाता हूँ जजमेंट डेटर। अब यहाँ पर देखिए कि पहली जो डिक्री आई वो मेरे फेवर में आई, दूसरी डिक्री आई आपके फेवर में, पर जो दूसरी डिक्री है वो है हायर कोर्ट की। तो इस doctrine of merger के अंदर यही कहा गया है कि जो डिक्री या ऑर्डर हायर कोर्ट का होगा वो ही स्टैंड करेगा। अब क्योंकि हायर कोर्ट की डिग्री मेरे अगेंस्ट है तो क्या होगा कि जो मेरी डिग्री होगी वो मर्ज हो जाएगी हायर कोर्ट की डिग्री या ऑर्डर के अंदर, और जो प्रिवेल करेगा वो हायर कोर्ट का ऑर्डर या डिग्री होगी, यानी कि आपके फेवर में केस जो है वो चला जाएगा। तो इसे कहा जाता है doctrine of merger कि भाई लोअर कोर्ट की डिक्री या ऑर्डर जो है उसको हाई कोर्ट के डिक्री या ऑर्डर के अंदर मर्ज कर दिया जाता है। और इसको एक और तरीके से समझा जा सकता है कि जो अपील होती है वो कोई अपने आप में कोई सेपरेट प्रोसीडिंग नहीं होती है, उसे कहा जाता है कंटिन्यूएशन ऑफ the suit. यानी कि जो सूट फाइल हुआ था स्टार्टिंग में ट्रायल कोर्ट में वही चला हुआ है। डिफरेंस सिर्फ इतना है कि एक जगह लोअर कोर्ट था, दूसरी जगह सुपीरियर कोर्ट है, जो उससे बड़ा कोर्ट है वो डिसाइड करता है। अदरवाइज अपील को यही माना जाता है कि ये कंटिन्यूएशन है कि भाई सूट जो था वो स्टार्टिंग में था, ट्रायल में था, अपील हुई है तो समझ लीजिए लगातार वही चल रहा है। अब जबकि सूट एक है और उसका कंटिन्यूशन हो रहा है तो उसमें एक ही डिग्री हो सकती है एट अ टाइम, एक समय पर सिर्फ एक डिग्री, और वो किसकी होगी? ऑब्वियस सी बात है वो सुपीरियर कोर्ट की होगी। तो इसे कहा जाता है doctrine of merger. धन्यवाद।